जुंष अलब ब्रच सो फ्रेंड्स में यहां पर के लिए मैट्रिक्स की हैर पार क्रीम और उसी के साध साथ स्पलेट इन प्रोटेक्ट सेरम ले रही हूँ मैं मैट्रिक्स का एक साफ बाउल मैंने लिया है, एक टेल कॉम मैंने लिये, हेर सेप्रेट करने के लिए और एप्लाई करने के लिए प्रश, कुछ मैंने क्लचर्ज यहाँ पर लिये हैं, और पहले मैं हेर वाश कर लूँगी, लेकिन कंडिशनर अप्लाई नहीं करना है, उनली हेर वाश करना ह तो चलिए देखते हैं कैसे करना हैं। आप अपने हेर्स के अकॉर्डिंग क्रीम ले सकते हैं। मैंने phones के कॉर्डिंग 2 चमच इसमें क्रीम ली है। स्पा क्रीम। अर्में करीबन 3 बफ सेयरम लोगी यानि 60 चमच करीब हो, और अच्छे से इसको मिक्स कर रेंगे। हेलो फ्रेंड अब मैंने सिर्ध हुलिया है और थोड़ा सा काजल और रिप्स्चिक भी अप्लाई किया है क्योंकि मुझे वीडियो बनाना था अब मैं अपने हैस खोलूँगी और टेल कॉम से मिडल पाटिंग कर लूँगी दोनों तरफ मैं अपने हैस सुलजा लूँगी और एक साइड को मैं क्लेचर से लगा दूँगी अब हम अप्लाई करना शुरू करेंगे आप इसको रूट्स पे भी अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि जो स्पा क्रीम होती है वो रूट्स पे अप्लाई होती है और कोई कलर या फिर कोई स्ट्रेटनिंग क्रीम भी नहीं होती है अभी बज़ रहे सुपर के 8 इसले मैं थोड़ी चाय भी पी रही हूँ और मैंने ये हैर वाश करने के साथ साथ ही हैर स्पा किया था अब इसे आपन अच्छे से अप्लाइ कर लेंगे अगर आपकी पास गलव्स हैं तो आप गलव्स भी पहन सकते हैं पर इससे ऐसा कुछ हाम होता नहीं है इनफाक्ट बहुत स्मूद निंग क्रीम है तो इसमें कुछ प्राबलम होती नहीं है तो गलव्स नहीं पहनेंगे तो भी चलेगा मैंने शायद जल्दी-जल्दी मैं गलव्स नहीं पहने थे, मैं भूल गई थी अब हम इसको एक कोम से, अच्छे से कोम करेंगे, जिससे की क्रीम एक-एक बालों में लग जाए एक साइड हो गया, अब मैं दूसरा साइड करूँगी उसी तरीके से हम लगा लेंगे अच्छे से क्रीम हर जगे अब आप इसको अच्छे से मसाच टाइप का करके, जहाँ-जहाँ क्रीम नहीं लगी है और अपने जो एंड्स हैं, जो मैंने उपर हैर टाई कर लिया तो वो एंड्स उपर आ गए हैं, वहाँ पर मैंने क्रीम लगाई है अब मैं एक पॉलेथीन बांत के 20 मिनिट के लिए इसे छोड़ दूँगे और उस 20 मिनिट में आप अपना थोड़ा काम भी कर सकते हैं अब मैंने इसको हेर ड्राय से गरम कर रही हूँ, अगर आपके पास हेर ड्राय नहीं है तो मेरे पास इसके लिए दूसरा उपाय भी है मगर अगर आपके पास hair dryer है तो यह बहुत easy तरीका है घर पे spa करने का क्योंकि बाहर से जब हम hair dryer करते हैं तो बहुत heat अंदर में हो जाते हैं बाल दूसरे तरीके में मैंने यहाँ पानी गरम कर लिया है और मैंने इस तरीके से एक towel लिया है साफ अब मैं दोनों छोड़ से towel को पकड़ के बीच में से उसको गरम पानी में dip करने वाली हूँ इस तरीके से और फिर इसको हम निचोड लेंगे अच्छे से निचोड लेंगे काफी अच्छे से और हम इसको अपने hair के उपर apply करेंगे वो भी polythin निकाल कर और ऐसा आप दो से तीन बार कर सकते हैं according to आपके बालों का कैसा texture है अगर जादा रॉफ है तो आप जादा बार इसको apply कर सकते हैं तो आप मैंने स्पा करने के बाद अपने बाल दोली है और एक एक बाल अलग हो गया है स्पा करने के बाद मैं इसको ड्राय करके आपको दिखाने वाली हूँ आप जब भी हेर ड्राय करते हैं तो थोड़ा दूर से ही कीचेगा वरना आपके हेर स्पाइल हो जाते हैं अब मैं apply कर रहे हूँ थोड़ा सा सेरम सिर्फ एक बफ मैंने apply किया है बहुत ही थोड़ा सा और आप इसको रगड़ेंगे नहीं वलकि अपने बालों पे इस तरीके से इसको observe होने देंगे तो हो गया है मेरा हेर स्पा और हलके हलके सूख भी गये हैं मेरे बाल पूरे तरीके से भी नहीं सूख हैं देख सकते हैं आप एक एक बाल अलग हो गया हेर स्पा करने से जब भी आप हैस्पा करते हैं करवाते हैं तो आपका एक एक बाल अलग हो जाता है और इसको पैचानने का यह तरीका है कि आप जिस साइड भी पार्टिंग करना चाहेंगे उस साइड पार्टिंग हो जाएगी देखिए तो अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर